finally meta verified के लिए मैं eligible हो गया हूँ लेकिन अभी भी मैं blue tick नहीं ले सकता हूँ क्योंकि मैं एक requirement को fulfill नहीं करता हूँ meta verified की subscription को खरीदने से पहले आपको ये 3 requirements fulfill करनी पड़ेंगी तब ही आपको blue tick मिलेगा first requirement है कि आपका account public हो या private हो लेकिन उसमें आपका full name होना चाहिए second requirement है कि आपके account के उपर two factor authentication enabled होना चाहिए और third requirement है कि आपके पास एक government issued ID होना चाहिए जहाँ पर आपका full name match करे आपके account name से अब इस page के नाम की government ID तो मेरे पास नहीं है लेकिन परसनल account के उपर मुझे हर महीने 600 रुपए देके blue tick लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए मुझे comment section में बता देना और इसी तरीकी के updates के लिए आप मेरे page को follow भी कर सकते हो